Hello everyone, welcome to this challenge zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी जेनेटिक डिसऑर्डर के बारे में। ये जो टॉपिक है एग्जाम में आपका लॉन्ग में पूछा जाता है और ये शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। इसके डिसऑर्डर जो सिंड्रोम जो होते हैं ये आपके शॉर्ट नोट में पूछा जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए। क्या होता है genetic disorder? First introduction. A genetic disorder is a health problem caused by one or more abnormalities in the genome. ये जो जेनेटिक डिसऑर्डर जिसको हिंदी में कहा जाता है आनुवंशिक विकार, ये जीनोम में एक या उससे अधिक एबनॉर्मलिटीज के कारण होने वाला एक हेल्थ प्रॉब्लम होता है। It can be caused by mutation in a single gene और मल्टीपल जीन और बाय क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज। इसमें बोला जा रहा है कि ये जो है ये एक जीन या फिर उससे अधिक जीन में म्यूटेशन या फिर गुण म्यूटेशन या फिर क्या हुआ कि क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज के कारण हो सकता है। म्यूटेशन का मतलब होता है जब क्या हो जीन में अचानक कुछ बदलाव हो, उस वजह से ये होता है genetic disorder. Syndrome caused by genetic disorder. कुछ सिंड्रोम होते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर के कारण। ये जो सिंड्रोम बोलिए या फिर बोलिए एक डिजीज बोलिए। In man the following syndrome are produced by non disjunction और जेनेटिक डिसऑर्डर। जेनेटिक डिसऑर्डर या फिर नॉन डिसजंक्शन के कारण कुछ सिंड्रोम होता है मेन में देखने को मिलता है। पहला क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, दूसरा Turner syndrome, third Down syndrome and fourth primary non disjunction in Drosophila. इस वीडियो में आपको बताऊंगी तीन सिंड्रोम के बारे में, क्लाइनफेल्टर, टर्नर और डाउन, जो कि आपके सिलेबस में आपको पढ़ना है और ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट सिंड्रोम है। पहला है Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome is a genetical disease caused by an additional X chromosome in human male. Klinefelter syndrome जो होता है एक तरह का जेनेटिकल डिजीज होता है जो कि क्या होगा ह्यूमन मेल में देखने को मिलता है और उसमें क्या होगा ह्यूमन मेल के क्रोमोसोम में एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम जुड़ने से ये डिजीज होता है। It is a sexual abnormality in males discovered first by Harry. ये जो है ये सेक्सुअल एबनॉर्मिलिटी होता है मेल्स में, इसको खोजा गया था पहली बार हैरी के द्वारा 1942 में। It is caused by chromosomal aberration. ये क्रोमोसोमल एबरेशन के कारण होता है। It is caused by trisomy where one chromosome is added to a set. ये जो है ये ट्राइसोमी के कारण होता है। इसमें क्या होगा तो जो सेट होता है क्रोमोसोम का उसमें एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम जो है वो जुड़ जाता है। The abnormality is due to the presence of 47 chromosome instead of 46. इस एबनॉर्मिलिटी के कारण क्या होगा कि क्रोमोसोम का संख्या जो 46 होगा इस एबनॉर्मिलिटी के कारण 47 होता है। The victim possesses an additional X chromosome with X Y. उस विक्टिम में एक्स वाई के एक्स वाई के साथ साथ एक एक्स क्रोमोसोम और होता है। So the chromosomal makeup is 22 A A plus X X Y. क्या होगा इस इसके कारण क्या होगा तो वो जो क्रोमोसोमल जो बनाता है वो बनाता है आपका 22 A A plus X X Y.
It is caused by non disjunction of X X X chromosome when an abnormal egg with X X chromosome is fertilized with a chromosome is sorry it is caused by non disjunction of X X chromosome when an abnormal egg with XX chromosome is fertilized with a sperm with Y chromosome, the resulting baby contains XXY. इसमें बोला जा रहा है कि यह non disjunction X X chromosome के कारण होता है। और यहाँ पे क्या होगा, तो जब एक abnormal egg X X chromosome के साथ फर्टिलाइज्ड करता है स्पर्म वाई क्रोमोजोम के साथ, तब जो रिजल्टिंग बेबी जो होता है उसका क्रोमोजोम एक्स एक्स वाई होता है। They are sterile male, ये जो होते हैं ये स्ट्राइल मेल्स होते हैं, मतलब वो एबनॉर्मिटी होता है, ये क्या बोलते हैं, एक तरह से यंग वंस प्रोड्यूस करने में असक्षम होते हैं। The testis are small, there is no spermatogenesis. उनके जो टेस्टिस जो होते हैं वो छोटे होते हैं और स्पर्मेटोजेनेसिस नहीं होता है। Male sex gland are poorly developed, male sex gland जो होंगे वो पुअरली डेवलप्ड होंगे। The breast are enlarge, और उनका जो ब्रेस्ट जो होगा वो साइज उनमें मतलब ज़्यादा होगा, उनका ब्रेस्ट का साइज ज़्यादा होगा। They are tall, वो बहुत ही लंबे होंगे। They are mentally affected, और साथ ही वो मेंटली अफेक्टेड होंगे। यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो आप लिखे हैं इन रिजल्टिंग बेबी कंटेंट्स है एक्स एक्स वाई, यहाँ पे आपको एक फिगर ड्रॉ करना है। फिगर आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम कैसे होता है। जैसे मदर में ट्वेंटी टू एक्स एक्स होगा, फिर फादर जो twenty two A A X Y होगा वो जुड़ेगा जब, मतलब दोनों में जब फर्टिलाइजेशन होगा तो फिर कैसे वो बनेगा। Turner syndrome. Turner syndrome is a genetical disease in human female caused by absence of one X chromosome. Turner syndrome जो है वो ह्यूमन फीमेल में देखने को मिलता है और इसमें क्या होगा तो इसमें क्रोमोजोम में एक्स क्रोमोजोम एक मतलब उसके क्रोमोजोम में एक्स क्रोमोजोम एक एब्सेंस होगा, जिस कारण से ये होता है। It is a sexual abnormality in female discovered by Turner in 1938। ये सेक्सुअल एबनॉर्मलिटी जो है ये फीमेल में देखने को मिलता है और इसको खोजा गया था टर्नर के द्वारा, जिस वजह से इसका नाम भी है टर्नर सिंड्रोम। 1938 में इन्होंने ये खोजा था। Caused by chromosomal aberration, ये, ये भी क्रोमोजोमल एबरेशन के कारण होता है। It is caused by monosomy where one where one chromosome is lost from one pair. इसमें क्या होगा, ये मोनोसोमी के कारण होता है और इसका एक पेयर में क्या होगा तो एक पेयर में इसका एक क्रोमोजोम का लॉस होता है, खो जाता है। This abnormality is due to 45 chromosome instead of 46। इसमें क्या होगा तो 46 क्रोमोजोम की जगह फीमेल में 45 क्रोमोजोम्स होते हैं। The missing chromosome is one X chromosome. जो मिसिंग क्रोमोजोम जो होता है वो एक एक्स क्रोमोजोम होता है। Hence the chromosomal makeup is twenty two A A plus X O equal to forty five. जो क्रोमोजोमल जो बनाता है वह twenty two A A plus X O equal to forty five होता है।
It is caused by non disjunction of X X chromosome. ये non disjunction X X chromosome के कारण होता है। When an abnormal egg without any X chromosome is fertilized by a sperm with X chromosome, the resulting baby contains X O chromosome. इसमें क्या होगा, ये तब होता है जब एबनॉर्मल एग बिना एक्स क्रोमोजोम के साथ फर्टिलाइज्ड करता है स्पर्म के साथ एक्स क्रोमोजोम में, तो वो रिजल्टिंग बेबी जो बनता है वो एक्स ओ क्रोमोजोम बनता है। The baby develop into a sterile female, she has female phenotypes but there is no menstruation. और वो जो फीमेल जो वो बेबी जो डेवलप होती है स्ट्राइल फीमेल में डेवलप होती है, और जिसमें क्या होगा वो फीमेल फिनोटाइप होती है, और इसमें किसी भी तरह की ये जो बेबी जो डेवलप होती है उसमें क्या होगा, मेंस्ट्रुएशन नहीं होता है। इस फिगर को आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है। Down syndrome, this abnormality was described by Down in 1866। ये डाउन सिंड्रोम के बारे में बताया गया था डाउन के द्वारा 1866 में। It is caused by chromosomal aberration. It is due to trisomy in twenty, twenty one pair of autosome. ये जो है ये क्रोमोसोमल एबरेशन के कारण होता है और ये ट्राइसोमी में होता है, ऑटोसोम का 21 पेयर में ये होता है। It is due to 47 chromosome instead of 46। इसमें क्या होगा, 46 की जगह 47 क्रोमोसोम होते हैं। Chromosome number is 21 is represented by the 3 copies. इसमें क्रोमोसोम का जो नंबर होता है 21, ये रिप्रेजेंट करता है 3 कॉपीज को। Hence it is caused by autosomal aneuploidy, जिसके कारण इसको क्या कहा जाता है, ऑटोसोमल एन्यूप्लोइडी के कारण ये होता है। It arises by an sorry it arises by a non disjunction of chromosome of, of pair 21 during meiosis. ये कब होता है, तो ये नॉन डिसजंक्शन क्रोमोसोम के कारण होता है। ये 21 पेयर में होता है, 21 पेयर जो होता है उसमें होता है मियोसिस के दौरान। Hence both autosome of this pair enter the same egg, जिसमें क्या होगा, जो जितने भी ऑटोसोम्स जो होंगे इस पेयर में इंटर करते हैं सेम एग में। When this egg is fertilized by a normal sperm, Down syndrome result. क्या होगा, जब एक फर्टिलाइज करता है नॉर्मल पर स्पर्म के साथ तो ये डाउन सिंड्रोम ये होता है। ये फिगर आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है डाउन सिंड्रोम में। Facial feature of the victim resemble Mongolian race. ये जो ज-, मतलब जो लोग इससे पीड़ित जो होते हैं उनके चेहरे जो होते हैं वो मंगोलियन जाति से मिलते जुलते हैं। The mouth is constantly open and the tongue is protruded. बोला जा रहा है इसकी इनका जो मुंह जो होता है लगातार खुला रहता है और टंग जो है बाहर निकला हुआ होता है। They are mentally retarded. ये मानसिक रूप से ये रिटार्डेड होते हैं, मतलब इनका मानसिक संतुलन थोड़ा खराब होता है। The neck is short and broad. इसमें क्या होगा, इसका गर्दन जो है छोटा होता है और चौड़ा होता है, साथ ही ये बोने टाइप के होता है। The neck The ears are malformed और इसके जो कान जो होते हैं विकृत होते हैं, साथ ही इसका नाक जो है तिरछा होता है थोड़ा।